हेलो, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, केडो हाल है। मैं हूं हर्षा Sweet Wonders से। ओके, तो अब मुझे बताइए किसका सीज़न आ गया है? जी हाँ, द किंग ऑफ फ्रूट, हमारा राजा mango. अब देखिए, mango cake हम डेफिनेटली सब लोगों ने खाया है, बनाया भी होगा, राइट? लेकिन why not do a pull me up mango cake, right? Cool. तो आज हम सीखेंगे, जिस तरह आपने चॉकलेट के pull me up cakes देखे होंगे, बनाए होंगे, उसी तरह आज हम सीखेंगे a mango cake in pull me up style. तो क्या बोलता है पब्लिक? अरे चलो श्योर। सो प्लीज़ आगे का वीडियो ज़रूर देखिए एंड तक, और आप देखिए कि किस तरह हम एक नॉर्मल mango cake को इतना प्रिटी, इतना प्यारा एक ट्विस्ट के साथ बना सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो एंड तक देखिए, लाइक कीजिए, please spread the words of Sweet Wonders and do subscribe. Thank you. Till then enjoy. तो mango pull me up cake के लिए जो हमारा मेन इंग्रेडिएंट है वो है हमारा mango. श्योर शॉट अल्फांसो, हापुस जो आप कहते हो उसे या बुलाते हो, वो mango लीजिए। देन हमें लगेगा ये पल्प। ये रेडी पल्प भी आप ले सकते हो, आप खुद भी आपके आम लेके उसका पल्प बना सकते हो। फिर सोकिंग के लिए हम यूज़ करेंगे दूध। डेफिनेटली आपको व्हिपिंग क्रीम लगेगी, आपको cake लगेगा वेनिला बेस का, और इस तरह से ये ओ एच पी शीट लगेगी। हमने दो ओ एच पी शीट्स को बीच में से जोड़ लिया है। अब हम cake बनाना शुरू करते हैं और फिर मैं आपको बताऊंगी कि हम इसे किस तरह माउंट करेंगे। ओके, हम, हम यहाँ पर एक हाफ के जी pull me up cake बना रहे हैं। उसके लिए सबसे पहले हम बीच में थोड़ा सा व्हिपिंग क्रीम लगाएंगे। यहाँ पे मैंने फोर इंच cake बेस यूज़ किया है। अब इस पर हम करेंगे सोकिंग दूध की। उसके बाद थोड़ी सी आइसिंग, और आप चाहो तो एक हल्की सी बॉर्डर दे सकते हैं, जैसे आपके आम के पीसेस हैं वो बाहर ना निकले। अब इसमें हम डालेंगे आम। ज़्यादा बारीक ना काटें आम के पीसेस, रीज़न बीइंग कि वो फिर उसका पूरा मैशअप हो जाता है अंदर। हल्का सा आइसिंग, और अब साइड से हम थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। इसमें हमें कोई ज़रूरत नहीं है कि वो साइड से प्रॉपरली हमने उसे स्मूथ किया है या नहीं, क्योंकि ऊपर से इस पर हमारा ओ एच पी शीट या ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक शीट जाने वाला है। आइसिंग की मात्रा जो है बहुत ही कम रखिए, क्योंकि मेन टेस्ट जो है हमारा mango है। अगर आप आइसिंग आइसिंग उसमें भर दोगे तो वो थोड़ा सा हैवी हैवी फील होने लगता है, और जो हमारा मेन एसेंस है mango, वो उतना सही से नहीं उभर के आएगा। फिर वो एक अलग ही कंसेप्ट हो जाएगा, जैसे क्रीम mango या mango क्रीम cake या समथिंग लाइक दैट।
आप चाहो तो साइड से हल्का सा उसे बंद करने की कोशिश कर सकते हैं, पर ये ज़रूरी नहीं है। मैं बार-बार आपको बता रही हूँ क्योंकि बाद में हमारा ओ एच पी शीट उसके ऊपर आने वाला है। So don't worry about the gaps at all. उल्टा अगर गैप्स दिखेंगे तो वो बहुत ही सुंदर दिखता है कि आपको cake की लेयर दिखती है, आइसिंग की लेयर दिखती है, mango की लेयर दिखती है, है ना। Do not worry और बॉदर अबाउट कि आपका cake टेढ़ा है मेढ़ा है, क्योंकि वो सब सॉर्ट आउट होने वाला है once you have your O H P sheet. ये करीबन मैंने तीन नॉर्मल साइज़ के या छोटे साइज़ के अल्फांसो या हापूस आम जो कहते हैं वो लिए है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से स्टैक हो गया है। इसे बस थोड़ा सा फिनिशिंग टच देंगे हम। अगर आप जल्दबाजी में cake बनाना चाहते हो और आपको इस लगता है कि मेरा cake सेट नहीं होने वाला है, तो ऐसे टाइम पे आप ओ एच पी शीट का यूज़ करके cake बना सकते हैं। अब देखिए ये एक ओ एच पी शीट हमने इस तरह से ले ली है और इसे बस इस तरह से एक और दो, ये थोड़ी सी टाइट रहेगी। अब नेक्स्ट हमारा स्टेप क्या है कि हमें इसको अब सील करना है। रीज़न मैं आपको बताऊंगी इसका क्या है कि हमें ये सील यहाँ पे क्यों करना है। आप देखोगे बाजू से हमने इतना उसके ऊपर ध्यान नहीं दिया, but when it comes to this stage हमें उसे थोड़ा ध्यान देना है, क्योंकि हम जब ऊपर से pull me up का जो मेन एसेंस होता है कि ऊपर से जो ड्रिप आता है, अगर वो ड्रिप हमें अच्छे से चाहिए तो हमें ये साइड सील करनी होगी। अगर हम ड्रिप अंदर डाल दे रहे हैं उसके अंदर जो भी है, तो वो बाजू से नीचे चला जाएगा और आपका ड्रिप ऊपर उठाने के बाद नहीं होगा। तो ऑलवेज़ रिमेंबर कि आप नीचे कैसे भी करिए, पर जो ऊपर की लेयर है ये फाइनल वाली, it needs to be very properly intact from the sides. फिर आप ये चॉकलेट वाला pull me up बनाइए या mango वाला बनाइए, it's one and the same. मैं थोड़ा सा और उसे पक्का करना चाहूँगी यहाँ पे। ये देखिए ये बहुत ही अच्छी तरीके से सील हो चुका है। फिर आप इसे यहाँ पे रिबन डाल दीजिए, बर्थडे टैग्स लगा दीजिए, नॉट एन इशू। अब देखिए हमारी नेक्स्ट स्टेप है, we need to pour the pulp.
नया स्लाइस है इतना थिक कि सोचोगे हाउ।
आप देखेंगे साइड से कहीं से भी वो नीचे नहीं जा रहा है। ओके।